नमस्कार दोस्तों, स्टडी स्पीड में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय, जो आपकी, आपके यूपी से जितने भी वनडे एग्ज़ाम होते हैं, चाहे यूपी पीसीएस हो गया या अदर कोई एग्ज़ाम यूपी ट्रिपल एस सी हो गया, तो सब में यूपी का वेटेज ज़रूर चार पाँच क्वेश्चन का रहता है। तो इस वजह से UP GK बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय। जैसा कि बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस अठारह सौ सत्तासी में, और 2005 में इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिला था और प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। तो आपका दो दे दिया जाता है कि जैसे बेचू की स्थापना कब हुई थी, इलाहाबाद की स्थापना कब कब हुई थी, तो इस तरह से चार पांच आपको मिलाने के लिए दे दिया जाता है या सबसे पहले पूछ लिया जाता है। तो आपका इसमें सबसे पहला और सबसे पुराना विश्वविद्यालय होगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तावन में की गई थी। अब बात करते हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय। काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, इसकी स्थापना 1916 में की गई थी और इसके संस्थापक कौन थे? तो मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय। अगला है अलीगढ़, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना 1875 में हुई थी। इसकी स्थापना 1875 में हुई थी। और अगला है भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय, भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना यह कहाँ पर है? लखनऊ में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय कहाँ पर है? रायबरेली में है। अगला है रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है? झांसी, झांसी में है यह, झांसी में है और इसकी स्थापना 2014 में हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2014 में हुई थी। अब बात करते हैं कृषि विश्वविद्यालय, कृषि विश्वविद्यालय की। तो कृषि विश्वविद्यालय जो है आपका पहला है नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, राज्य विश्वविद्यालय कहाँ पर है? फैजाबाद में है, फैजाबाद में। अगला है सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, यह तो इम्पोर्टेंट होता हो गया है, कई बार पूछा गया है, आपकी यूपी पीसीएस में पूछा गया है, यूपी पुलिस वाले में पूछा गया है। तो ये एक तरीके से सदाबहार क्वेश्चन है और बार बार रिपीटेड होता है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय, कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? जो है यह राज्य विश्वविद्यालय है और कहाँ पर है? मेरठ में है।
अगला है चंद्रशेखर आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय राज्य विश्वविद्यालय है। यह कहाँ पर है? कानपुर में है। अगला है बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, यह भी राज्य विश्वविद्यालय है और कहाँ पर है? बांदा में है, बांदा में, बांदा में है। अगला है Sam Higginbottom Sam Higginbottom Institute of Agriculture Technology and Sciences deemed विश्वविद्यालय, यह कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। Sam Higginbottom Institute of Agriculture Technology and Sciences deemed विश्वविद्यालय कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय, यह केंद्रीय विश्वविद्यालय है और यह झांसी में है। रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है? झांसी में है। अगला है 1950 में आगरा में दयालबाग इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की गई, जो प्रदेश का सबसे पुराना इंजीनियरिंग कॉलेज है। 1950 में की गई थी। अब वही बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेडिकल कॉलेज, उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेडिकल कॉलेज तो Lala Lajpat Rai memorial medical college कहाँ पर है? मेरठ में है। Lala Lajpat Rai memorial medical college Meerut में है। महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज झांसी में है। Ganesh Shankar Vidyarthi memorial medical college कहाँ पर है? कानपुर में है। Sarojini Naidu M S N medical college कहाँ पर है? आगरा में है। Sarojini Naidu S N medical college Agra में है। Baba Raghav Das medical college, Baba Raghav Das medical college कहाँ पर है? गोरखपुर में है। जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अलीगढ़ में है। छत्रपति साहू जी महाराज मेडिकल कॉलेज कहाँ पर है? लखनऊ में है। कुछ अन्य तथ्य देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान उन्नीस सौ छिहत्तर में लखनऊ में खोला गया था। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान उन्नीस सौ छिहत्तर में लखनऊ में खोला गया था। राज्य हिंदी संस्थान, राज्य हिंदी संस्थान कहाँ पर है? वाराणसी में है। भारती भवन पुस्तकालय कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। भारती भवन पुस्तकालय कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। हिंदुस्तान अकादमी, हिंदुस्तान अकादमी 1927 इलाहाबाद में है। कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान बहुत बार पूछा गया है। कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर है? आगरा में है। सदाबहार क्वेश्चन है, पूछा गया है। और वही अगर आपका पूछेगा हिंदुस्तान अकादमी 1927, यह भी आपका इलाहाबाद में है। और भारती भवन पुस्तकालय यह भी कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। वही आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश का पहला मुक्त विश्वविद्यालय, उत्तर प्रदेश का पहला मुक्त विश्वविद्यालय जो है राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, यह भी इलाहाबाद में है। वही बात करते हैं मोतीलाल नेहरू लाल संग मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है, जो है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास मदन, पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा किया गया था, जैसा कि आप लोगों को पता होगा और होना भी चाहिए। भारत का प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय जगत गुरु राम भद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय प्रदेश के चित्रकूट में स्थापित किया गया। उत्तर प्रदेश के उर्दू अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था, यानी कि उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। अब वही बात करते हैं उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र लखनऊ। उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश में विश्व भारती पुरस्कार उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। उत्तर प्रदेश में जो विश्व भारती पुरस्कार है वह उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। आगे देख, उत्तर प्रदेश सिंधी अकादमी उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरू की गई थी। राज्य में छः राजकीय allopathic medical college Banda, Rampur, Badaun, Jaunpur, Chandausi, Saharanpur में निर्माणाधीन है। यानी कि राज्य में कुल छः राज्य की एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज आपको आपका पूछा भी जा सकता है। तो बांदा, रामपुर, बदायूं, जौनपुर, चंदौसी, सहारनपुर में निर्माणाधीन है। ग्रेटर नोएडा में 2013 में स्थापित राज्य के प्रथम पोस्ट ग्रेजुएट सुपर स्पेशलिटी बाल चिकित्सालय शैक्षणिक संस्थान को 2014-15 में प्रदेश का दूसरा विश्वविद्यालय बनाया गया है। अब पत्र पत्रिकाएँ देख लेते हैं। तो धरती माँ शक्ति माँ, यह गाजियाबाद का, गाजियाबाद के जो है गाजियाबाद ज़िले का मासिक पत्रिका है। आरोग्य कल्याण गीता प्रेस, यह जो है गोरखपुर का है। बहुरंगी मार्तंड, बहुरंगी मार्तंड यह जो है मेरठ का है। आपका स्वास्थ्य जीवन शिक्षा, राजा बेटा रानी बिटिया शिक्षक, यह जो है वाराणसी का है। अध्यात्म बाल सखा, कहानी माया मनोरमा सत्यकथा, यह इलाहाबाद में है।
छत्र शक्ति, नोक झोंक, प्रतियोगिता दर्पण, युवक साहित्य, लोक साहित्य संदेश, यह जो है आगरा का। राष्ट्रमत साप्ताहिक, नागरिक साप्ताहिक, यह जो है कानपुर का है। अब आगे देखते हैं, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड कोलकाता से प्रकाशित हुआ था। यानी कि जो हिंदी का समाचार, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र है वह उदंत मार्दंड मार्तंड कोलकाता से प्रकाशित हुआ था। संपादक जुगल किशोर कानपुर के निवासी और 1826 में आरंभ किया गया था। उत्तर प्रदेश में निकलने वाला पहला हिंदी पत्र बनारस अखबार साप्ताहिक 1845 में राजा प्रसाद सितारे हिंद द्वारा प्रारंभ किया गया था। 1946 में 1946 में उर्दू का पहला अखबार सरदल अखबार प्रकाशित आगरा से हुआ था। और वही बात करते हैं सरस्वती पत्रिका, तो यह जो है इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी और इसका संपादन सन 1900 से 1902 में श्याम सुंदर दास और 1903 से 1921 महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा किया गया था। सरस्वती पत्रिका। गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा प्रताप नामक पुत्र कानपुर से प्रकाशित हुआ और 1930 में मुंशी प्रेमचंद ने हंस का संपादन किया था। 1930 में मुंशी प्रेमचंद ने हंस का संपादन किया था। अब बात करते हैं प्रौद्योगिकीय विकास, नक्षत्रशालाएँ। नक्षत्रशालाएँ। दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा, इस वजह से अब हम अगले पार्ट में इस पार्ट में इसे लेकर आएंगे। तो तब तक आप देखते रहिए और सपोर्ट करिए और सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।